तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो आप सभी का स्वागत है दी ओसवाल Newbie Adventurer के एपिसोड नंबर 11 में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी वीडियो को।
तो
वीडियो के स्टार्टिंग में हम देखते कि यहाँ पे जो ग्रीस है वो हार चुका होता है और हमारा जो रीक है वो जीत चुका होता है। यहीं पे एंजेलिका रीक को बोल रही होती कि मैं तुम्हें कितना शुक्रिया करूँ उतना जो है कम है। रीक बोलते कि तुम्हें thank you बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंजेलिका बोलते कि मैं भी एक साल तक ट्रेनिंग करूँगी और जिस लेवल पे तुम पहुँचे हो उस लेवल पे पहुंचूंगी और एक दिन मैं तुम्हें भी जो है क्रॉस कर दूंगी। यहीं पे अनाउंसमेंट गर्ल कहते कि फाइनली हमारा जो रीक है वो जो है जीत चुका है। यहीं पे एंजेलिका बोलती कि स्नैप तुम तो बहुत शांत दिख रहे हो। तो ये बोलते कि हाँ मैं काफ़ी शांत हूँ, क्योंकि ये सब देख के मैं खुद भी जो है सरप्राइज हो गया हूँ। मैंने आज जो है सब कुछ खो दिया, लेकिन ये दिन मेरा सबसे कीमती दिन है। लेकिन एक बुरी बात है कि मैं तुमसे शादी नहीं कर पाऊंगा। जिसपे एंजेलिका बोलती कि हाँ तुमने जितना कांटेक्ट किया था उतने जो पैसे है वो तुम अरेंज नहीं कर पाए हो, इसलिए अब तुम मुझसे शादी नहीं कर सकते हो। और वैसे भी ये तुम्हारे लिए काफ़ी बुरा हुआ, अब तुम यहाँ पे जो नॉवेल्स है उनके अंदर नहीं आ सकते हो। यहीं पे स्नैप बोलते कि सही में ये जो है मेरी बदकिस्मती है कि मैं तुम जैसी सुंदर लड़की से शादी नहीं कर सकता हूँ, मुझे सही में काफ़ी बुरा लग रहा है। नेक्स्ट सीन में हम देखते कि जो काइल होता है वो यहाँ पे आज फाइटिंग के लिए तैयार होता है। काइल के मास्टर बोलते कि तुम्हें कैसा लग रहा है, फाइनली तुम्हें आज एक स्ट्रॉन्ग अपोनेंट जो है मिल गया। काइल बोलते कि ये कमाल की कंडीशन है, जिसपे काइल के मास्टर बोलते कि तुम्हें बिल्कुल भी चिंता लेने की जरूरत नहीं है।
है।
यहीं पे लेडी कहती कि फाइनली हमारा जो सेकंड मैच है वो जब होने वाला है। यहीं पे जो काइल होता है अंदर आ जाता है रिंग के। अनाउंसमेंट गर्ल बोलती है कि आज हमारा मैच होगा काइल और मिस्टर ऑर्क के बीच में। मिस्टर ऑर्क ने यहाँ पे एक ही बार में सही बंदों को जो है धूल चटा रखी है और उनका मुकाबला होने वाला है हमारे थ्री टाइम चैंपियन से काइल। यहीं पे काइल ऑर्क को देखता है और ये कहता है कि सही में ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मुझे बिल्कुल भी जो है ओपनिंग नहीं मिल रही कि मैं इसके ऊपर जो है हमला करूं। फिर जो मैच होता है वो स्टार्ट हो जाता है। काइल सीधा ही ऑर्क के ऊपर जो है हमला कर देता है लगातार, जिसके ऑर्क भी काइल के ऊपर हमला करता है, लेकिन जो काइल है वो जो है दूर कूद जाता है। काइल बोलता है कि सही में तुम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, इसमें कोई यहाँ पे डाउट नहीं है कि मैं आज एक स्ट्रॉन्ग बंदे से जो है लड़ने वाला हूँ। तभी नेक्स्ट सीन में हम देखते कि जो ग्रीस होता है वो एकदम से दीवार तोड़ के यहाँ पे जो है आ जाता है और ऑडियंस के बीच में चला जाता है और जो ऑडियंस है उनको जो है परेशान करना शुरू कर देता है। तभी काइल बोलता है कि आखिरकार तुम कौन हो, तुम यहाँ पे मेरी जो फाइटिंग है उसे जो है बेकार कर रहे हो। तभी यहाँ पे ग्रीस काइल के ऊपर हमला करता है, लेकिन काइल उसके हमले को रोक लेता है और उसके पेट में एक घूसा मारता है और यहीं पे जो ग्रीस होता है वो हार जाता है। काइल बोलता है कोई भी मेरे मैच के बीच में मुझे परेशान नहीं कर सकता। तभी हम रिक और एंजेलिका को देखते हैं, वो दोनों यहाँ बहुत शौक में आए होते हैं। रिक बोलता है कि जो यहाँ पे ग्रीस है वो जो है ए लेवल का है, जहाँ तक मुझे पता है। तो एस्टीलिया बोलती है कि मुझे लगता है कि जो ग्रीस है उसने जो ए लेवल है उसको जो है पार कर दिया है और वो जो है एक एस लेवल का जो है बंदा है। यहीं पे अनाउंसमेंट गर्ल बोलती कि मुझे माफ़ कीजिएगा इन सब चीज़ों के लिए, लेकिन हमें जो मैच है उसे जो है यहाँ पे बंद करना होगा, क्योंकि अभी हाल ही में बहुत सारी जो इंजरी है वो जो हो गई है, इसलिए हमें मैच को जो है कल के लिए जो है पोस्टपोन करना होगा।
क्योंकि
नेक्स्ट सीन में हम देखते कि ऑर्क और बाकी बंदे खाना खा रहे होते हैं। तभी जो एल्फ होता है ये बोलता है कि ऑर्क तुम्हें आखिरकार किस लिए चिंता लेना है, हमें तो बस अपना जो गोल्डन ऑर्क है उसे जो है लेना है।
है।
तभी यहाँ पे बच्ची बोलती कि मैं समझ गई, अगर रिक जीते या फिर ऑर्क जीते हमें तो अपना बॉल लेना है। तभी एंजेलिका कहती कि जो रिक है वो कहाँ पे है, जिस पे ऑस्ट्रेलिया कहती कि वो अभी कैस्टीनिया में जो है गया हुआ है।
तो बस।
एंजेलिका कहती कि वो तो 700 किलोमीटर दूर है। एस्टीलिया कहते कि असल में वो जो है बाउंड्री को देख के आना चाहता था, इसलिए वो गया है। फिर नेक्स्ट सीन में हम रिक को देखते हैं जो यहाँ पे बाउंड्री के पास पहुंच जाता है। तभी हम काइल को देखते हैं जो यहाँ पे पत्थरों को तोड़ रहा होता है। तभी रिक इसके पास आ जाता है और ये बोलता है कि मुझे माफ़ करना, लेकिन इतनी आवाज़ आई कि मैं यहाँ पे देखने आ गया। काइल बोलते कि मैंने ये जगह इसलिए चूज़ की थी ताकि कोई बंदा मेरे पास ना आए। जिस पे रिक बोलता है कि तुम्हारा कल जो है मैच है, तुम्हें इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी चाहिए। काइल बोलता है कि अब तुम मेरे पास आ चुके हो, इसलिए तुम्हें मुझसे फाइटिंग करनी होगी। यहीं पे रिक जो होता है हमला करने के लिए तैयार हो जाता है और ये सीधा काइल के ऊपर हमला करता है, लेकिन काइल इसकी हमले को रोक लेता है। जिस पे रिक बोलता है कि मैं जानता था कि तुम इस हमले को बड़े आराम से रोक लोगे, लेकिन यहाँ पे तुम मैच के अंदर इतने स्लो क्यों हो गए थे और तुम स्लो अटैक को भी नहीं रोक पा रहे थे। काइल बोलते कि चलो मैं तुम्हें बताता हूँ, वैसे भी तुम स्ट्रांग हो, तुम समझ पाओगे। फिर नेक्स्ट में काइल बोलता है कि असल में मैं यहाँ पे जो स्लम है उसी में जो है पैदा हुआ था और मैं यहाँ पे जो बंदे हैं उनको सिर्फ अपने फन के लिए जो है हराया करता था। धीरे धीरे मैंने यहाँ पे अपने आप को जो फाइटर है वो भी जो है बोलना बंद कर दिया, लेकिन एक दिन मुझे जो है इस जगह के लिए यहाँ पे जो है ऑफर आया तो मैं यहाँ पे आ गया। जब मैं यहाँ पे शुरू में आया था चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा ठीक चल रही थी और साथ ही बंदों को मैं एक ही बार में यहाँ पे हरा दिया करता था, लेकिन मुझे इसमें कुछ भी मज़ा नहीं आ रहा था। लेकिन जो मेरे मास्टर थे वो बहुत ज़्यादा खुश थे, इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मुझे उस समय से फाइटिंग करने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता था। मैं सिर्फ यहाँ पे जब अपने आप को ट्रेनिंग करता था तभी जो है मैं यहाँ पे एंजॉय कर पाता था, क्योंकि मुझे उस समय स्ट्रॉन्ग बनना था। तभी हम देखते कि काइल अपने रूम में जा रहा होता है, तभी उसको मास्टर के रूम से आवाज़ आती है। मास्टर के रूम में एक बंदा बोल रहा होता है कि जो यहाँ पे काइल है वो कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
इस
इस तरह तो हम यहाँ पे अपनी जो ऑडियंस है उसे जो है खो देंगे। काइल एक ही बार में जो बंदे हैं उनको जो हरा देता है। तो काइल के मास्टर बोलते कि फिर तुम क्या चाहते हो, क्या तुम चाहते हो कि मैं काइल को ये कहूँ कि तुम जाओ और हार जाओ? जिसपे बंदा बोलते कि नहीं, मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, लेकिन हमें कुछ ना कुछ तो करना होगा। बाकी जो एरिया है वहाँ पे भी जो है इस गेम की जो प्रदर्शन है वो जो है बहुत ज़्यादा बेकार हो गया है और ऐसे चलता रहा तो हमारा जो जिम है वो भी जो है खतरे में आ जाएगा। काइल के मास्टर बोलते कि जो होगा मैं वो बाद में देख लूंगा। फिर नेक्स्ट सीन में इसका यहाँ पे जो एक मैच होता है और ये इसका फाइनल मैच होता है। काइल कहते हैं कि मैं यहाँ पे चैंपियन नहीं बनना चाहता क्योंकि मेरे जो मास्टर है उनको जो इससे तकलीफ होगी, लेकिन यहाँ पे ये बंदा बहुत ज़्यादा स्लो है, मैं इसको अभी भी जो है डॉज कर सकता हूँ।
क्योंकि
लेकिन यहाँ पे जो काइल होता है वो जो होता है हार जाता है। जिसके बाद ये बंदा कहता है कि फाइनली मैंने जो है काइल को हरा दिया।
जिस
जिसके बाद जो काइल होता है ये बोलता है लेकिन जब मेरा नेक्स्ट टूर्नामेंट हुआ तो मैंने यहाँ पे जो बाजी है उसे जो है पलट दिया।
मैं
मैंने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम लड़ाई करी और मैंने दिखाया कि मैं बहुत स्ट्रगल कर रहा हूँ और फाइनली मैं जीत गया और मैं यहाँ पे थ्री टाइम जो चैंपियन है वो बन गया। और इसी तरह जो मैच है वो भी जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन गया। तभी जो लोग हैं वो भी जो है आके यहाँ पे जो मैच है वो देखते हैं। इसलिए मैं अपनी जो फुल पावर है उसका जो इस्तेमाल नहीं कर सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे ऑडियंस को जो है ये अच्छा नहीं लगता है, ऑडियंस का इंटरेस्ट जो मैच से ख़त्म हो जाता है।
है।
रीक बोलते कि मैं तुम्हारी भावना को समझ सकता हूँ, जिसपे काइल बोलते कि तुम अभी उस काबिल नहीं हुए कि तुम यहाँ पे इसको समझ।
पाओ।
तभी रीक बोलता है लेकिन तुम्हें कल के मैच में बिल्कुल भी यहाँ पे अपने आप को रोकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये बोलने के बाद जो रीक होता है वो चला जाता है। नेक्स्ट ईयर में हम मैच के डे को देखते हैं। यहीं पे लेडी बोल रही होती कि तुम सभी का स्वागत है, मुझे पता है कि आप सभी इसी मैच का जो है वेट कर रहे थे, इसलिए मैं आप सभी को इस मैच में लेके आई हूँ। और कल जो हादसा हुआ था उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे एक बैरियर लगा दिया है जिसकी वजह से आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, बस आराम से आप बैठिए और यहाँ पे जो मैच है उसे देखिए। चलिए फिर मैच को स्टार्ट करते हैं। काइल बोलते हैं कि फिर से आज काफ़ी मजा आएगा। फिर काइल यहाँ पे अपने जो हमला है वो इसके ऊपर कर देता है, लेकिन यहाँ पे जो ऑर्क होता है वो इसके हमले को बड़े आराम से डॉज कर लेता है, जिसके बाद काइल फिर से हमला करता है और यहाँ पे जो ऑर्क होता है वो जो होता है उसे हटा नहीं पाता।
जिस
ये देख के जो एरिस है और जो रीक है वो दोनों ही शौक में आ जाते हैं।
ये
एरिस बोलती कि इसने अपने हाथों को बहुत तेजी से घुमाना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से इसकी जो पावर है वो जो है बढ़ गई है। यहीं पे रीक बोलता है कि यहाँ पे जो मिस्टर ऑर्क है उनका जो हाथ है वो इससे हट गया, इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है।
यही
यहीं पे जो ऑर्क होता है वो बोलता है कि जैसा रिक ने कहा था तुम वैसा ही करते हो, तुम अपनी जो पावर है उसे जो यहाँ पे रोक रहे हो। तो यहाँ पे काइल कहता है क्या तुमने रिक से सुना? ऑर्क बोलते कि हाँ बिल्कुल, वो कह रहा था कि तुम्हारी जो पावर है वो काफ़ी अच्छी है और तुम एक प्रो फाइटर हो। जिसपे काइल बोलता है कि हाँ ये तो सच बात है। ऑर्क बोलते कि तुम अपनी पावर को इसलिए रोक रहे हो क्योंकि यहाँ पे तुम जो ऑडियंस है उसको बचाना चाहते हो, है ना।
तभी
तभी जो ऑडियंस है वो आपस में बोलने लग जाती है कि आखिरकार ये दोनों क्या बात कर रहे हैं, इस समय ये लोग बात कैसे कर सकते हैं। ऑर्क बोलता है लेकिन मैं तुम्हारे जो स्ट्रॉन्ग फॉर्म है उससे जो है लड़ना चाहता हूँ।
ग्रीस बोलता है, अभी मैंने अपना अगर स्ट्रॉन्ग फॉर्म दिखाया तो लोगों को पता चल जाएगा कि मैं उनको हमेशा जो है पागल बना रहा था। सही में मैं एक अच्छा चैंपियन नहीं हूँ। जिस पे और बोलता है कि ऐसी कोई बात नहीं है, तुमने अपने से पहले जो बंदे हैं उनके बारे में सोचा, तुम सही में एक असली चैंपियन हो। ऑर्क बोलता है लेकिन यहाँ पे मैं तुम्हारे असली फॉर्म से नहीं लड़ पाऊंगा, सही में मेरे लिए ये काफ़ी बेकार बात रहेगी। जिस पे काइल बोलते कि मुझे माफ़ कर देना, लेकिन मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। जिस पे ऑर्क बोलता है कि चलो ठीक है, यहाँ पे मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ और मैं बिल्कुल तुम्हारे जो लेवल है उस पे जो है आ जाऊँगा।
हूँ।
मैं अपनी सिर्फ दो उंगली का इस्तेमाल करूँगा और मैं यहाँ पे अपनी जगह से पीछे भी नहीं हटूंगा। हम लोग ऑडियंस के लिए फाइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी कर देंगे। काइल बोलते कि सही में तुम जो इसके लिए पछताने वाले हो और सीधा ऑर्क के ऊपर हमला करता है, लेकिन यहाँ पे जो ऑर्क होता है वो अपनी दो उंगली से इसके हमले को रोक लेता है। यहीं पे काइल कहता है कि ये मुझे जो है कुचलना चाहता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा अच्छा जो है फाइटर है और सही में ये काफ़ी अच्छा होता है अगर मैं अपनी पूरी पावर से इससे जो है फाइटिंग करता। ये जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है, लेकिन मैं यहाँ पे इससे लड़ने का जो मौका है वो जो है खो दूंगा। सही में ये बहुत शर्म की बात है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं इसके ऊपर ट्राई करना चाहता हूँ। तभी काइल के मास्टर बोलते कि पागल, मुझे पता है कि तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो, तुम हमेशा से अपनी जो पावर है उसे जो यहाँ पे दबा के फाइटिंग कर रहे हो। तुम्हें क्या लगा कि मैं इसे नोटिस नहीं करूंगा? तुम्हें जो अपनी पूरी ताकत से इसे जो है फाइटिंग करनी होगी। मेरा सपना है कि मैं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बंदे को जो है ट्रेन करना चाहता हूँ। और काइल, क्या तुम अपना जो सपना है उसे भूल गए? तुम्हारा सपना है कि तुम सबसे स्ट्रॉन्ग बंदे से जो है फाइटिंग करना चाहते हो। तुम्हारा और मेरा जो सपना है वो जो है सेम है। जिसपे काइल बोलते हैं कि सही में तुम एक बेकार बिजनेसमैन हो, लेकिन यहाँ पे अब चलो शुरू होते हैं। मैं किसी को ये बता नहीं सकता कि आज मैं कितना खुश हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे पूरी जो अपनी ताकत है उससे जो है फाइटिंग करने वाला हूँ। अब ये कहते ही जो काइल होता है वो सीधा हमला कर देता है ऑर्क के ऊपर, लेकिन यहाँ पे जो ऑर्क होता है उसे जो है कुछ नहीं होता और ऑर्क जो होता है इसके हमले को रोक लेता है। काइल कहता है कि तुमने तो कहा था कि तुम यहाँ पे दो उंगली का इस्तेमाल करोगे, लेकिन तुम तो पूरी पांचों उंगली का इस्तेमाल कर रहे हो। ऑर्क बोलते कि असल में मैंने ये कहा था कि यहाँ पे जब भी तुम अपने पूरी पावर का इस्तेमाल करोगे तभी मैं यहाँ पे अपनी भी पावर का इस्तेमाल करूंगा और मैं तुमसे अपना जो लेवल है वही जो है मैच करने की कोशिश कर रहा हूँ। तभी जो काइल है वो फिर से ऑर्क के ऊपर हमला करता है, लेकिन यहाँ पे ऑर्क इसके ऊपर हमला करता है और इसे जो है दूर फेंक देता है, लेकिन काइल अपने मैजिक का इस्तेमाल करके यहाँ पे बच जाता है।
है।
अब बंदे ये सब देख के बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं और ये बोलते हैं क्या सही में इस बंदे ने अपनी जो ताकत है वो छुपा रखी थी और हमें जो अंधेरे में रखा था, ये जो चैंपियन कहलाने के बिल्कुल लायक नहीं है। और सभी लोग काइल को बुरा भला कहने लग जाते हैं। काइल कहते कि अगर मैं अभी अपनी पावर को यहाँ पे जो होल्ड बैक कर लूँ तब भी कुछ नहीं होने वाला। फिर जो काइल होता है वो सीधा फायर मैजिक का यहाँ पे जो इस्तेमाल करता है। अब ये देख देख के जो एंजेलिका होती है वो शौक में आ जाती है और ये बोलते हैं लेकिन यहाँ पे जो फॉक्स बंदे हैं वो जो है फायर मैजिक का इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो मैजिक में काफ़ी वीक होते हैं। जिसपे रीक बोलते हैं कि उसने अपने आप को बहुत ज़्यादा ट्रेंड किया है और यहाँ पे उसकी जो ब्लेसिंग है वो इस, वो इसकी असली पावर थी, लेकिन इसने उस पावर को और भी ज़्यादा बढ़ा दिया और साथ ही अपनी जो बॉडी है उस पर भी जो है बहुत ज़्यादा काम किया है। और यहीं पे जो इसका स्ट्रेंथ है वो भी जो है बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया है। तभी हम देखते हैं कि जो ऑर्क होता है वो यहाँ पे रोक मैजिक का इस्तेमाल करता है और सीधा आग को जो है रोक लेता है। तभी काइल जो होता है वाइन मैजिक का इस्तेमाल करता है और सीधा इसको पकड़ लेता है। रीक कहता है कि शायद तभी इसको चैंपियन कहते हैं। फिर काइल अपने एंजल ट्रस्ट मैजिक का इस्तेमाल करता है और ये देख के जो रीक होता है वो बहुत ज़्यादा डर जाता है और ये बोलता है कि ये तो बहुत ज़्यादा बुरा है। एंजेलिका कहती है कि मुझे पता है कि इसकी ताकत बहुत ज़्यादा है, लेकिन तुम्हें इस तरह से जो रिएक्शन है वो देना नहीं चाहिए। जिस पर रीक बोलता है कि मुझे पता ही नहीं था कि जो चैंपियन है वो इतना स्ट्रॉन्ग है, आखिरकार मिस्टर ऑर्क इससे जो है कैसे बचेंगे। तभी ऑर्क जो होता है अपने आप को वाइन से जो है आज़ाद कर लेता है और सीधा इसके ऊपर एक घूसा मारता है और इसे तोड़ देता है। अब ये देख के रीक और एंजेलिका बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और यहीं पे एंजेलिका कहती है क्या सही में ये जो इतना स्ट्रॉन्ग है। यहीं पे काइल कहता है कि इसने एक ही जो हिट है उसमें जो यहाँ पे इसको तबाह कर दिया। तभी हम और को देखते हैं जो काइल को एक अंगूठा दिखाता है और ये बोलता है कि मैं तुम्हें सम्मान देना चाहता हूँ। फिर ऑस्ट्रेलिया बताते हैं कि असल में जब और के यहाँ पे समझ आते हैं कि सामने वाला बंदा उसके लड़ने के काबिल है तो वो यहाँ पे अंगूठा जो है दिखाते हैं और वो वादा करते हैं कि वो बिल्कुल भी होल्ड बैक नहीं करेंगे। यहीं पे जो ऑर्क होता है वो जो होता है काइल के पास आ रहा होता है। काइल बोलते कि मुझे बहुत ज़्यादा अजीब फीलिंग आ रही है। तभी और काइल के मुंह पे घुसा मारता है और काइल दूर दूर जाके जो है गिरता है और वो सीधा बैरियर से जाके जो है चिपक जाता है। एंजेलिका बोलती कि यहाँ पे मिस्टर ऑर्क ने तो बहुत ज़्यादा ही कमाल कर दिया, मुझे तो बिल्कुल विश्वास नहीं था कि यहाँ पे ये इतना स्ट्रॉन्ग है। लेकिन ये तभी रीक को देखती है जो बहुत शांत है और ये रीक को बोलती है कि आखिरकार तुम इस समय इतना शांत कैसे रह सकते हो। यहीं पे हम काइल को देखते हैं जो सीधा यहाँ पे हमला करता है, अपने सारे मैजिक होता है उनसे, और यहाँ पे जो ऑर्क होता है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहीं पे जो ग्रीस होता है वो थक जाता है, जिस पे अंजलिका बोलती कि उसका जो माना है वो ख़त्म हो गया। रीक बोलते कि उसने इतने पावरफुल मैजिक का इस्तेमाल किया तो आखिरकार वो ख़त्म नहीं हुआ क्या। तभी ऑर्क सीधा जो है यहाँ पे घूसा मारता है और इस घूसे से काइल की हालत बुरी हो जाती है और काइल बोलते हैं कि मेरी जो हड्डियाँ हैं वो टूट चुकी हैं, अगर मेरी जगह कोई और बंदा इस गुस्से को खा लेता तो वो मर जाता। और देखा जाए तो मेरे पास अभी एक ऑप्शन है, अगर मैं यहाँ पे हार मान लूँ तो ये ख़त्म हो जाएगा। लेकिन मैं कब से वेट कर रहा था इस फाइटिंग का, मेरी इच्छा थी कि मैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बंदे से जो है फाइट करूँगा और फाइनली ये फाइट आ चुकी है। भले ही मेरे पास माना ना बचा हो लेकिन मेरे पास मेरा स्टेमिना है। और काइल फिर से खड़ा हो जाता है। तभी रीक बोलता है कि इसका स्टेमिना जल्दी ख़त्म हो जाएगा। यहीं पे काइल और के ऊपर बहुत सारे घूसे मारता है लेकिन एकदम से वो शांत हो जाता है। और काइल बोलता है क्या सही में दुनिया में कोई इतना स्ट्रॉन्ग भी हो सकता है। तभी यहाँ पे बाकी बंदे बोलते कि प्लीज़ काइल तुम जो ये कर सकते हो, तुम हमारे हीरो हो, तुम्हें ये करना ही होगा। काइल बोलते कि मैं इन सभी को अभी तक धोखा दे रहा था, लेकिन अगर ये चाहते हैं तो मैं अपनी पूरी पावर दिखाऊंगा, बस एक मुक्का, मुझे बस एक ही मुक्का मारना है।
और
काइल अपनी पूरी ताकत से यहाँ पे जो है मुक्का मारता है और जो ऑर्क होता है वो अपनी जगह से थोड़ा हिल जाता है। काइल उसको देख लेता है और उसे शांति मिल जाती है। ऑर्क बोलते हैं क्या कुछ और रह गया? काइल बोलते हैं कि सही में ये मैच कुछ ज़्यादा अच्छा था। यहाँ पे ऑर्क बोलते हैं कि हाँ बिल्कुल तुम सही कह रहे हो, ये मैच कुछ ज़्यादा ही अच्छा था, इसलिए मैं यहाँ पे इस मैच को सम्मान के साथ जो है ख़त्म करूँगा। और यहीं पे ऑर्क जो होता है काइल को एक घुसा मारता है। काइल के मास्टर कहते हैं कि इतिहास में सबसे स्ट्रॉन्ग बनने का रास्ता अभी जो है बहुत ज़्यादा लंबा है, लेकिन काइल तुम यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग बंदों में से एक हो। इसी के साथ काइल हार जाता है और उसके चेहरे पे एक जो होती है स्माइल होती है। अब देखना ये कि अगले मैच में यहाँ पे जो रीक है और जो यहाँ पे ऑर्क है वो फाइटिंग करते हैं और क्या उनकी फाइटिंग यहाँ पे इनकी फाइटिंग से ज़्यादा अच्छी होती है, और क्या जो रीक है वो जो है ऑर्क के खिलाफ जो है जीत पाएगा या फिर जो ऑर्क है वो यहाँ पे रीक को बड़े आराम से हरा देगा।
क्या अब आप।
आपको क्या लगता है कि यहाँ पे आगे क्या होने वाला है? जो भी लगता है उसे कमेंट सेक्शन में लिख देना। और यहीं पे ये जो एपिसोड है ये ख़त्म हो जाता है। बहुत जल्द मिलता हूँ आपको अगले एपिसोड के अंदर। जब तक के लिए बाय बाय।